I will teach you lesson 3 in Hindi grammar मात्राइं, शब्द और वाक्य मात्राइं क्या होती हैं? स्वरों को विंजनों की साथ लिखते ही समय स्वर पूरे नहीं लिखे जाते हैं बल्कि इनके चिन विंजनों की साथ लिखे जाते हैं स्वरों का यह बदलाओहा रूप की मात्रा कहलाता है जैसे स्वरापकी कौन से होते हैं? ए, आ, ई, इ, उ, उ, री, ए, आ, आ, ओ, अव, उ, ओ, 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 इनकी मात्राएं होती हैं आ, फॉर एक्जामपिल, आ की कोई मात्रा नहीं होती है मात्रा सहित विंजनों का इसका शब्द बना कमल आ की मात्रा से, आ की मात्रा होती है, वेंजन और स्वर क, वेंजन और स्वर आ, इसका एक्जाम्पिल बना कय, आ, गैज, कागज, ये कहलाते हैं आपकी मात्रा, इ की मात्रा है, क, प्लस, इ, की, कीला, इ की बड़ी इ की मात्रा, क, प्लस, इ, की, कील, उ की, क, उ, कु, कुली, बड़े उ की, क, प्लस, उ, कु, कूडा, री की, क, प्लस, री, क्री, क्रिशक, ए की, ए, का, प्लस, ए, के, केला, I की का प्लस I के कैमरा O की का प्लस O को कोयल इतने वीडियों के बंग कर इसको